डॉक्टर साहब सबका अपने चैनल पर स्वागत है और यहाँ पर हम biology का कुछ अपडेट बता रहे हैं, कुछ क्वेश्चन को लेकर आए हैं। वन साइड शॉर्ट क्वेश्चन है, जिसमें से देखिए सबसे पहले यह है कि ये सेट करने के लिए अगर आता है तो किस प्रकार से हम इसको सेट करेंगे, जिसमें स्पेसीज, वंशेज, कुल, गण, ठीक है ना। उसके बाद आपका वर्ग आता है, वर्ग के बाद संघ, संघ के बाद जगत। ये एक तरह से सीरियल वाइज करके आप सरिया सकते हैं। स्पेसीज जो है वह क्या होता है कि देखिए स्पेसीज जो होता है मौलिक समानता वाले सभी जीव एक प्रजाति के होते हैं, जैसे मनुष्य स्पेसीज से संबंधित है, यानी मौलिक समानता। सुनिए, सबसे पहले मैं बता दूं कि इस चैनल पर biology और फिजिक्स केमिस्ट्री का यानी हिंदी मीडियम से तैयारी करने वाले जो प्रिपरेशन करते हैं उनके लिए यहाँ पर लगातार हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए यहाँ पर सीरीज स्टार्ट किया गया है। उसके बाद देखिए दूसरा में स्पेसीज के बाद आता है वंश। वंश जो है समानता रखने वाले सभी जीव प्रजातियों को वंश को विभाजित किया गया है। उदाहरण के लिए मनुष्य वंश को होमो स्पेसीज से संबंधित है। कुल की अगर हम बात करें तो कुल या समानता वाले संबंधित जनेरा के एक संयोजन है। उदाहरण के लिए कुल फ्लेडी वंश के पैथेरिया और वंश फेलेसिस का एक संयोजन है। अगर हम गण की बात करते हैं जो कि चौथे नंबर को सीरीज में इसको हम सरियाते हैं, तो या समान या समान विशेषताओं वाले कुल कुलों की एक समुच्चय है। उदाहरण के लिए गण को कार्निवोरा में फेलिडे और कैनिडे जैसे कुल में शामिल किया गया है। और वर्ग में जितना स्तनधारी जीव होते हैं वो मौजूद होता है, जिसमें कि आप कार्निवोरा या प्राइमेटा जंतु पाई जाती है और उपचर में वाले संघ में पाया जाता है। ये हमेशा अक्सर गलती हो जाता है, स्टूडेंट्स गलती कर जाते हैं एग्जामिनेशन में कि उपचर या सरीसृप स्तनधारी जीव विभिन्न वर्ग एक साथ मिलकर एक संघ बनाते हैं, जिसको संघ क्रोडेटा कहते हैं, ठीक है ना। जगत की अगर बात करें, विभिन्न संघ से संबंधित सभी जीव एक जगत का निर्माण करते हैं, जिसे जगत एनी सॉरी एनिमेलिया या जगत प्लांटी के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पर मैं आपको क्लियरेशन कर दिया कि देखिए सभी जीवों का वर्गीकरण रैंकों और वर्गों के आ, में किया जाता है और सभी एक साथ एक वर्गीकरण पदानुक्रम बनाते हैं और प्रत्येक वर्ग या रैंक को टैक्सोन कहते हैं। ये एक वर्ड है टैक्सोन, किसको कहते हैं? टैक्सोन जो है एक ही वर्ग या रैंक का जो ग्रुप में रखा जाता है उसके हम लोग टैक्सोन के नाम से कहते हैं। और इसका आरोही क्रम यानी बढ़ते हुए क्रम में अगर हम बात करें तो आरोही क्रम में इसको अगर सजाइएगा तो स्पेनिश वंश, कुल, गण, वर्ग और संघ, ये पूरा जगत, ये पूरा डिटेल इसमें है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं जीन को उत्पत्ति के बारे में, तो जरा सा अभी आप देखिए यहाँ पर हम आपको एक क्लियरेशन बता रहे हैं और छोटी छोटी जो पॉइंट्स लिखा वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैंने इसको लिख, नोट आउट किया है क्योंकि इसके बाद जो है आएगा इसका क्वेश्चन का एक सेट आएगा, ठीक है। इसी कारण से इसमें आपको देख रहे होंगे स्पष्टीकरण लिखा हुआ है, अवधारणा लिखी हुई है, ताकि आप क्वेश्चन नंबर भी लिखा हुआ है, तो कि ताकि हम आपको पहले इसकी अवधारणा के बारे में बता दें, तब फिर आपको इसका आंसर बता दें, फिर इसके बाद क्वेश्चन भी प्रोवाइड कर दिया जाएगा। अब यहाँ पर देखिए लेख प्रयोजक, यहाँ ध्यान से देने वाली क्या बात है कि लेख प्र-, प्रचालेख, जिसको लैक्टोज में एक संरचनात्मक जीन है, एक समानता उपन्यायक नियामक और जीन द्वारा नियंत्रित होता है। यह एक प्रकार का प्रचलक आमतौर पर जीवाणुओं में पाया जाता है। ये लेख देखिए ध्यान से, लेख प्रचलक जो इसको लैक्टोज के नाम से जाना जाता है, यह जीवाणुओं में पाया जाता है। लेख प्रयोजक जीन समझने में कौन कौन से ग्रुप में आते हैं वो बड़ा डिटेल बता देते हैं। सबसे पहला जीन इसमें हम लोग आई जीन के नाम से जानते हैं, जो नियामक जीन कहा जाता है और लेख परिलो-, प्रचालेख दमनकारी के लिए कूट लेखन करता है। फिर एक आता है जीड जेन, जेड जेन, जीड जेड जेन जो है बीटा ग्लैक्टो ग्लैक्टोसाइटेज के लिए कूट लेखन करता है और लैक्टोज जैसे डा-, डाइऑक्साइड पर कार्य करता है, ग्लूकोज और गैलेक्टोज में परिवर्तित करता है। देखिए जेड जो जीन जो होता है वो ग्लूकोज और लैक्टोज को बदल देता है, लैक्टोज में डाइसेक्राइड का जैसा काम करता है। उसके बाद वाई जीन की बात करेंगे तो प्राइमेज एक कूट लेखन करता है जो कि बीटा, ध्यान दीजिएगा, बीटा गैलेक्टोसाइड के लिए कोशिका को बढ़ाता है। ए जेड का काम है ट्रांस ट्रांसएसिटाइलेज कूटलेख करना। तो ये हुआ आपका जीन का, जिसको हम लोग जीन में कौन कौन सा पार्ट हो गया, ये ध्यान देने वाली बात है। लेख पर चालेक जीन जिसको समझते हैं वो I Z Y A gene होता है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर फिर आपको देख रहे होंगे कि यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि प्रक्रिया पाचन अंत में रक्त और लासिका में चला जाता है, जिसको अवशोषण कहलाती है। अवशोषण एक निष्क्रिय विसरण या सक्रिय सुसाध्य विसरण द्वारा होता है। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। दूसरी अगर हम बात करें कि अगर हम इसमें ध्यान से दिखेगा, ग्लूकोज, एमिनो अम्ल, क्लोराइड आयनों की थोड़ी मात्रा साधारण विसरण द्वारा रक्त में चली जाती है, जिसको या सांद्रण प्रवणता द्वारा होता है। कुछ पदार्थ जैसे अमीनो अम्ल, अमीनो अम्ल, ग्लूकोज और अनुवाहक प्रोटीन की मदद से अवशोषित होते हैं। इस प्रकार के विसरण को सुसाध विसरण कहते हैं।
ठीक है। उसके बाद अगर आप कुछ एमिनो अम्ल सोडियम आयन, सोडियम आयन रक्त, जैसे यहाँ देखिएगा, कुछ एमिनो अम्ल सोडियम आयन रक्त सांद्र प्रवणता के परिवर्तित प्रभावित होते हैं। इस प्रकार के सक्रिय परिवहन के लिए ऊर्जा व्याप्त आवश्यक होती है। ठीक है, वसा ग्लिसरॉल सीधे रक्त में अवशोषित नहीं होता है क्योंकि ये एक अविलेय है। ये हमने बात समझा कि वसा यानी कि फैट और ग्लिसरॉल जो है सीधे ब्लड में अवशोषित नहीं होता है क्योंकि अविलेय है, पूरी तरह घुलता नहीं है। आंत्र संश्लेषण में मि-, मिसेल नामक एक छोटी बिंदु में परिवर्तित, नमक में छोटे बिंदुओं में बदल जाता है और छोटे प्रोटीन लेपित या ग्लो ग्लोब्यूल में परिवर्तित होता है। जो जो छोटे छोटे प्रोटीन होता है वो किसमें बदल जाता है, फैट ग्लोब्यूल में बदल जाता है, जिसको ग्लाइकोमाइक्रोन कहा जाता है। ग्लाइकोमाइक्रोन लेटिकल में जाता है और लेटिकल रक्त प्रवाह को मुक्त कर देता है। ये छोटे छोटे पॉइंट्स है जो मैं आपको रेगुलर यहाँ पर वीडियो के माध्यम से दूंगा, जिससे आपको क्या होगा कि सारे तैयारी करने में भी इम्पोर्टेंट होगा और जो biology के हिंदी मीडियम वाले जो छात्र हैं उनके लिए बेहद इम्पॉर्टेंट साबित होने जा रहा है ये चैनल। तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि सही अपडेट आपको मिलता रहेगा। ठीक है, और साथ ही साथ यहाँ पर अगर biology अगर पढ़ना है, फिजिक्स पढ़ना है हिंदी मीडियम से, तो चैनल सब्सक्राइब कर रखिए। जय हिंद, जय भारत।